Hello friends, RSGIO24 company में टास्क कंप्लीट करना बहुत ही आसान है। उसके लिए सबसे पहले आप प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद आप ऐप के आइकन पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना, जैसा कि स्क्रीन पे शो हो रहा है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही ऐसा लोडिंग का एक आएगा, फिर आपको लॉगिन का पेज ओपन हो जाएगा। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद ऐसा लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद ये नेक्स्ट पे क्लिक करिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये आपका यहाँ पे चार ऑप्शन आ रहा है, dashboard, add money, recharge, money transfer, जिसमें आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद आपको ये पेज आएगा जहाँ पे आपका पूरा अर्निंग शो होगा। यहाँ पे मेरी आईडी पेड है, देखिए यहाँ पे आईडी स्टेटस पेड दिखा रहा है। फिर आपको यहाँ पे गो टू वेबसाइट पे क्लिक करना है। गो टू वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। हमारा नेट थोड़ा स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। देखिए, और ये अपना पेज ओपन हो गया है। यहाँ पे पेज पे नीचे जाने के बाद यहाँ पे देखिए हमारा आईडी स्टेटस एक्टिव है, क्योंकि हम अपने आईडी को एक्टिवेट कर चुके हैं। हमारा आईडी एक्टिव है। यहाँ पे फिर नीचे और जाना है पेज पे। इसी पेज पे और नीचे जाने के बाद यहाँ पे अभी पेज ओपन नहीं हुआ है अच्छा से, नेट थोड़ा स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। देखिए यहाँ पे दो ऐड आया, इसको क्लोज करना है। क्लोज पे क्लिक करके फिर इसे भी क्लोज करना है। स्क्रीन पे देखिए मैं बोल रहा हूँ। यहाँ पे देखिए अपने पेज पे एक आ गया। यह फ्री टास्क का एक ऑप्शन है, फ्री टास्क पे क्लिक करना है। फ्री टास्क पे क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा। जैसे देखिए एक पेज ओपन हो गया है। यहाँ पे अपना टोटल टास्क दिखा रहा है, कंप्लीटेड आठ दिखा रहा है और पेंडिंग चार दिखा रहा है। यहाँ पे मैं एट टास्क ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ। यहाँ पे टास्क को देखने के लिए क्लिक टू विजिट टास्क पे क्लिक करना है। क्लिक करने का बाद यहाँ पे ऐड आया, इसको कट कर देना है। कट करने के बाद एक पेज खुलेगा। पेज खुलने के बाद यहाँ पे देखिए विजिट नाउ का एक ऑप्शन आ रहा है, उस पर क्लिक करना है।
जैसे ही हम विजिट नाउ पे क्लिक करेंगे हमारा पेज ओपन हो जाएगा और ऊपर में राइट साइड में एक टाइमर चलेगा बीस सेकेंड का, उतना हमें वेट करना है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे टाइमर धीरे धीरे घट रहा है। जैसे ही टाइमर ख़त्म होगा यहाँ पे फिर से विजिट नाउ का ऑप्शन आएगा, फिर से इस पर क्लिक करना है विजिट नाउ पे। फिर फिर सेम टाइमर चलेगा बीस सेकेंड का, उतना देर हमें इंतज़ार करना है। जैसा ही ये टाइमर ख़त्म होगा, देखिए यहाँ पे एक गो बैक टास्क कंप्लीटेड का आ गया बटन, फिर गो बैक पे क्लिक करना है। गो बैक पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे उसी पेज पे गो बैक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक पेज खुलेगा। उसी पेज पे थोड़ा सा नीचे जाने के बाद यहाँ पे एरो बटन के नीचे एक continue to complete your task आ रहा है। Continue to complete your task पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हम एक नए पेज पे पहुँच जाएंगे। फिर वहाँ पे देखिए अब पेज इस तरह का खुल जाता है। फिर से आप हम, हम लोग पहले वाले स्टार्टिंग पेज पे ही पहुँच जाते हैं। यहाँ पे देखिए फिर से वही ऑप्शन आ गया सारा। फिर से फ्री टास्क पे क्लिक करना है। फिर टास्क पे क्लिक करने के बाद फिर से नया पेज खुलेगा। देखिए पेज खुल चुका है। फिर से देखिए यहाँ पे अपना टोटल टास्क दिखा रहा है बारह। देखिए अभी उसके पहले शो कर रहा था वहाँ पर कंप्लीटेड टास्क नौ। फिर से क्लिक टू विजिट पर क्लिक कर, करना है। देखिए यहाँ पे एक टास्क ऐसा आएगा जहाँ पे कंप्लीट नाउ पे क्लिक करना है। कंप्लीट नाउ पे क्लिक करेंगे तो हमारा फ्लिपकार्ट का एक पेज खुलता है। इस पेज पे पाँच सेकेंड का इंतज़ार करना है और फिर बैक बटन का यूज करिए एक बार। फिर देखिए यहाँ पे वापस से उसी पेज पे आ जाइएगा, वहाँ पे आपको सीधे दिखा देगा यहाँ पे कि जो continue to complete your task. यहाँ पे ज़्यादा वेट नहीं करना होता है, जैसे कि पिछले टास्क में हम लोग किए थे। Continue to complete your task पे क्लिक किए। क्लिक करने के बाद अपना एक पेज खुलेगा।
वही पेज आ रहा है फिर से। देखिए नीचे थोड़ा सा और पेज को स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद देखिए फिर से वही ऑप्शन आ गए सारे। फिर से फ्री टास्क पे क्लिक करेंगे, फिर अपना एक नया पेज खुलेगा। पेज खुलने तक थोड़ा वेट करते हैं क्योंकि हमारा नेट कनेक्शन थोड़ा वीक है। देखिए अब अपना पेज खुल गया है। फिर टास्क पे क्लिक करने के बाद फिर नीचे इस पेज पे जाना है। फिर देखिए अब हमारा पेंडिंग टास्क सिर्फ दो दिखा रहा है। फिर क्लिक टू विजिट टास्क पे क्लिक करना है। ऐसे ही करके अपना सारा टास्क कंप्लीट कर लेना है। क्लिक टू विजिट टास्क किए, फिर से पेज खुला, पेज पे फिर से यहाँ पे देखिए विजिट नाउ का ऑप्शन आ रहा है, उस पर क्लिक करना है। विजिट नाउ पे क्लिक करने के बाद सेम पहले जैसा ही यहाँ पे देखिए ऊपर में पेज के राइट साइड में एक टाइमर चलेगा बीस सेकेंड का, उतना देर हमें वेट करना है। पेज का टाइमर तो चलता रहेगा, ऐसे ही सेम जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। ये देखिए सेकेंड घट नहीं रहा क्योंकि हमारा नेट थोड़ा स्लो है, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। अब हमें लगता है पेज को रिफ़्रेश करना पड़ेगा। देखिए फिर से हमने पेज को रिफ़्रेश किया। नेट का स्पीड अगर आपका अच्छा रहेगा तो ये सारे टास्क आप मात्र बीस सेकेंड में कंप्लीट कर लेंगे, सॉरी बीस मिनट में, दोनों active task plus free task. देखिए फिर से हमें पेज रिफ़्रेश करना पड़ रहा है क्योंकि नेट स्लो है।
मैं एक बार फिर से पेज को रिफ्रेश कर रहा हूँ। देखिए फिर से आ गया। अब नेट का स्पीड देखिए थोड़ा बढ़ा है तो ओपन हो गया पेज। फिर से विजिट नाउ पे क्लिक करना है। विजिट नाउ पे क्लिक करने के बाद देखिए ऊपर राइट साइड में एक टाइमर चल रहा है बीस सेकेंड का। सेम यही टास्क आपको फ्री टास्क और एक्टिव टास्क दोनों में करना है। सारे प्रोसीजर सेम है। बस आप एक बार इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए पूरे लास्ट तक, आपको टास्क कंप्लीट करने में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब देखिए विजिट नाउ पे क्लिक करना है। फिर से ये ऐड आया, ऐड को कट कर देना है। कट करेंगे तो फिर से पेज खुलेगा। देखिए फिर से अपना टाइमर चलने लगा। उतना देर हम लोग वेट करेंगे। आप बस ये इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, आप दोनों टास्क आराम से कर सकते हैं, active task plus free task. फिर से देखिए यहाँ पे गो बैक पे क्लिक करना है। गो बैक पे क्लिक करने के बाद अपना एक नया पेज खुलेगा। देखिए पेज ओपन हो रहा है। या देखिए पेज पे, इसी पेज पे थोड़ा नीचे जाना है। देखिए continue to complete your task पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक किए हम तो फिर से पेज खुला। इसी पेज पे अपना स्क्रॉल करके नीचे जाना है। इसी पेज पे और नीचे जाने के बाद हमें फिर से वही ऑप्शन आने लगेंगे सारे, फ्री टास्क, एक्टिव टास्क वगैरह। देखिए और नीचे जाते हैं। देखिए आ गया सारा ऑप्शंस। फिर से आपको फ्री टास्क पे क्लिक करना है। फ्री टास्क पे क्लिक करने के बाद फिर से अपना पेज खुलेगा, जैसा कि पिछले टास्क में हो रहा था। मैं ये बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप बस एक बार ये वीडियो देख लीजिए, उसके बाद कभी कोई दिक्कत नहीं आएगा टास्क कंप्लीट करने में। देखिए फ्री टास्क पे जैसे ही हम लोग क्लिक किए तो ये एक पेज खुला। फिर से वहीं पे जाएंगे हम लोग जहाँ पे सारा टास्क दिखाता है। अब देखिए अपना पेंडिंग एक ही दिखा रहा है। फिर से क्लिक टू विजिट टास्क पे क्लिक करना है। फिर से पेज खुलेगा। फिर से अपना विजिट नाउ का ऑप्शन आएगा। देखिए आ गया। फिर से उस पर क्लिक करना है।
ये सारा प्रोसेस मेरे माइंड में सेट हो चुका है, क्योंकि मैं बार बार करता हूँ। देखिए विजिट नाउ पे क्लिक करने के बाद ऊपर राइट साइड में फिर वही एक टाइमर चलेगा पेज पे बीस सेकंड का। नेट स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लगता है। देखिए चलने लगा। अगर नेट का स्पीड अच्छा हो तो आप ये टास्क बीस मिनट में कर लेंगे दोनों। अगर आपकी आईडी पेड है तो आपको एक्टिव टास्क भी आएगा, अगर फ्री आईडी है तो सिर्फ आपका फ्री टास्क आएगा। देखिए अब अपना टाइमर ख़त्म हुआ, फिर से विजिट नाउ पे क्लिक करना है। फिर से विजिट नाउ पे क्लिक करने के बाद अपना टाइमर स्टार्ट हो गया। इतने देर तक हमें वेट करना है। आप लोग प्लीज़ हमें सपोर्ट करिए, अपने इस चैनल को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। जैसे आप इसे सब्सक्राइब करेंगे, जैसे मैं कोई नया वीडियो इस पर अपलोड करूँगा इस चैनल पे, तो आपको नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाएगा। देखिए फिर गो बैक आ गया, फिर गो बैक पे क्लिक करना है। गो बैक पे क्लिक करने के बाद अपना ये पेज खुलेगा। पेज खुल गया। देखिए अभी पूरा अच्छा से नहीं खुला है, खुल रहा है। देखिए इसी पेज पे हमें नीचे जाना है, continue to complete your task पे क्लिक करना है। देखिए अपना पेज खुल रहा है। देखिए नीचे जाने के बाद पेज पर और नीचे जाते हैं, सारा चीज़ यहाँ पे फिर से शो होने लगेगा, वही सारे ऑप्शंस आ जाएंगे नीचे। फ्री टास्क, एक्टिव टास्क, देखिए सारा ऑप्शन आ गया। हमारा टास्क कंप्लीट हुआ या नहीं, यहाँ देखिए यहाँ पे टू डे टास्क यहाँ पे दिखा रहा है डन, यस्टरडे भी डन, फ्री टास्क में। पेंडिंग में मेरा देखिए अभी पेंडिंग ही दिखा रहा था एक्टिव टास्क, क्योंकि अभी हम किए नहीं हैं। देखिए फ्री टास्क पे फिर से क्लिक करेंगे तो अगर आप टास्क कंप्लीट कर चुके हैं ट्वेल्व, तो यहाँ पे आपको बधाई हो का मैसेज आएगा। बधाई हो का मैसेज आया। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है कि आपका टास्क कंप्लीट हो चुका है, आपके वॉलेट में पैसा ऐड हो गए हैं।
इसी पेज पे थोड़ा सा वेट करते हैं, बैक करते हैं, फिर से आपको वही सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। क्योंकि हमारा आईडी पेड है इसलिए हमें एक्टिव टास्क भी आएगा। एक्टिव टास्क पे देखिए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अपना पेज खुलेगा जहाँ पे सारा टास्क दिखाता है। देखिए आपको दिखा रहा हूँ, आप बस स्क्रीन पर नज़र जमाए रखिए और सुनते रहिए। देखिए सारा टास्क दिखा रहा है यहाँ पे, total task twelve, pending twelve, completed zero, क्योंकि हमने एक भी टास्क कंप्लीट नहीं किया। यहाँ पे फिर से हम लोग क्लिक टू विजिट टास्क पे कंप्लीट करते हैं। देखिए फिर से अपना विजिट नाउ आ गया, फिर से विजिट नाउ पे क्लिक करना है। मतलब कि एक बार आप फ्री टास्क कर लीजिएगा तो एक्टिव टास्क करने में कोई दिक्कत नहीं आएगा, क्योंकि जो एक्टिव टास्क है सारा प्रोसेस वही है जो फ्री टास्क में हम लोग कर चुके हैं। देखिए फिर से वही अपना विजिट नाउ पे क्लिक किए थे तो फिर से यहाँ पे टाइमर चलेगा। टाइमर देखिए चल रहा है। मैंने ये वीडियो जानबूझकर जब नेट स्लो है तब शूट किया है, ताकि जो फेस मैं करता हूँ टास्क कंप्लीट करने के दौरान वो आपको भी पता चले और इसमें सारा कुछ आपको पता चल गया होगा कि कैसे कैसे कब पेज अच्छा से वर्क नहीं करे तो रिफ़्रेश करें। देखिए फिर से विजिट नाउ पे क्लिक किया तो फिर से टाइमर आ गया। मतलब एक बार बस आप फ्री टास्क कर लीजिए, एक्टिव टास्क तो अपने आप कर लीजिएगा। करना कुछ है नहीं, बस आराम से बैठे रहिए और घर बैठे पैसा कमाइए। हमें नहीं लगता कि RSGIO24 company की तरह और भी कोई साइट हैं जो घर बैठे बैठे सिर्फ बीस मिनट डेली काम करके ज़्यादा से ज़्यादा अर्न किया जा सकता है। देखिए फिर से अपना पेज ओपन हो गया। गो बैक पे क्लिक करने के बाद देखिए फिर यहाँ पे आया continue to complete your task पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ये अपना पेज ओपन हुआ। इस पर और नीचे जाना है, देखिए और नीचे जाइए, और नीचे जाने के बाद देखिए यहाँ पे थोड़ा वेट करते हैं, पेज अच्छा से नहीं खुला अभी क्योंकि नेट स्लो है। पेज ओपन देते होने देते हैं थोड़ा अपना। सारे ऑप्शंस वही आएंगे, free task, active task, pen, get team view, सारे कुछ आते हैं यहीं पे। बस पेज एक बार ओपन होने दीजिए। देखिए नेटवर्क ही स्लो है।
देखिए आ गया अपना ऑप्शन सारा। फिर से एक्टिव टास्क पे क्लिक करना है। एक्टिव टास्क पे क्लिक करने के बाद फिर से देखिए वो पेज खुलेगा। देखिए पेज अपना ओपन हो गया है। वहाँ पे देखिए इसके पहले हमने एक देखिए यहाँ पे अब मेरा कंप्लीटेड उस समय ज़ीरो था, अब देखिए वन दिखा रहा है, पेंडिंग अभी ग्यारह हो गया। फिर से क्लिक टू विजिट टास्क पे क्लिक करके अपना टास्क कंप्लीट कर लेना है। अब तो आप कर ही लीजिएगा क्योंकि सारा प्रोसेस हम बता चुके हैं पहले भी। अब बात करते हैं अपने कंपनी के बारे में। ये बहुत अच्छी कंपनी है, हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेड कंपनी है कंपनी है। ये आठ मंथ से हर मंथ पे आउट दे रही है। इस पर बिलीव करके इस पर ज्वाइन करिए और अपना टास्क कंप्लीट करिए डेली और डेली पैसे अर्न करिए। इसको ज्वाइन करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन में Registration link दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे आप इस कंपनी को ज्वाइन करिएगा आपको पचास रुपया साइन अप बोनस मिलेगा। फिर आप लोग अपना यूजर आईडी पासवर्ड डाल के, मैंने एक और वीडियो इस पर डाला हुआ है ऑलरेडी। हमारे इस टेक्निकल Aditya चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, अपने टीम को सेंड करिए ताकि सब लोग इसे देखकर अपना टास्क कंप्लीट कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे वीडियो को देखने के लिए। अपने इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए। आप लोग हमें सपोर्ट करिए, हम आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियो लेकर आएंगे ताकि आपको RSGIO24 company में काम करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। एकदम बिंदास होकर इसमें काम करिए। जितना बड़ा आपका टीम होगा उतना ज़्यादा आप इसमें अर्न कर सकते हैं। कहीं कोई दिक्कत नहीं है, हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेड कंपनी है। Thank you, धन्यवाद।